श्री गणेशाय नमः। प्रिय बंधुओं, भारतीय सनातन जीवन पद्धति में चार युगों की प्रमाणिकता बताई गई है। इनमें पहला युग है सतयुग, दूसरा युग है त्रेता युग, तीसरा युग है द्वापर युग और चौथा युग है कलयुग। अब प्रश्न ये उठता है कि इन चारों युगों की समय अवधि कितनी कितनी रही या कितनी कितनी है? तो चलिए जानते हैं विस्तार के साथ में इसी बारे में। जैसा कि पहले बताया सतयुग तो सतयुग की जो आयु थी वह सत्रह लाख अट्ठाईस हजार सौर वर्ष उसकी प्रमाण आयु शास्त्रों में बताई गई है। इसमें भगवान विष्णु के चार अवतार हुए हैं। पहला अवतार मत्स्य अवतार हुआ है, दूसरा अवतार कूर्म अवतार हुआ है, तीसरा वाराह अवतार हुआ है और चौथा नरसिंह अवतार हुआ है। यह चार अवतार सतयुग में भगवान के हुए हैं। अब इस युग में हिरण्यकशिपु, जिसे बहुत से लोग हिरण्यकश्यप के नाम से भी जानते हैं, प्रहलाद, वैरोचन, बलि, बाणासुर इत्यादि प्रतापी राजा इसी युग में हुए हैं। इस युग में सत्कार्यों की अधिकता थी, असत्कार्य इस युग में नहीं के बराबर थे, इसीलिए इस युग को सतयुग नाम दिया गया है। अब त्रेता युग के बारे में बता रहे हैं। त्रेता युग की सौर वर्ष आयु बारह लाख छियानवे हजार वर्ष थी। इसमें भगवान विष्णु के तीन अवतार हुए हैं। पहला भगवान वामन का, दूसरा परशुराम जी और तीसरा अवतार भगवान राम के रूप में हुआ है। इस युग में विश्वामित्र, भगीरथ, दिलीप, मकरध्वज, दशरथ, शीलध्वज, कुशध्वज, श्री राम, लव और कुश नाम के प्रतापी तथा यशस्वी राजा लोग हुए हैं।
इस इस युग में पिछहत्तर प्रतिशत लोग सत्कार्य किया करते थे, पच्चीस प्रतिशत लोग असत्कार्य में लिप्त थे। इसीलिए इस युग का नाम त्रेता युग रखा गया है। अब हम द्वापर युग के बारे में बता रहे हैं। इस द्वापर युग की सौर वर्ष आयु आठ लाख चौसठ हज़ार वर्ष थी। इस युग में भगवान विष्णु के दो अवतार हुए हैं। पहला भगवान श्री कृष्ण के रूप में हुआ और दूसरा अवतार भगवान बुद्ध के रूप में हुआ। तो यह दो अवतार द्वापर युग में भगवान विष्णु के हुए हैं। इस द्वापर युग में अंग, पांडु, युधिष्ठिर, परीक्षित तथा मोरध्वज नाम के प्रतापी और यशस्वी राजा लोग हुए हैं। इस युग में सत और असत कार्य में समानता थी। समानता से हमारा तात्पर्य ऐसा है कि 50 प्रतिशत लोग अच्छे काम करते थे, सत्कार्य करते थे और 50 प्रतिशत लोग असत कार्य में भी लिप्त उस समय थे। इसीलिए इस युग का नाम विद्वानों ने द्वापर युग रखा है। अब वर्तमान में कलयुग चल रहा है तो इस युग की जो आयु है वो चार लाख बत्तीस हज़ार सौर वर्ष प्रमाण आयु इसकी बताई है। इस युग में अधिकांशता कार्य मशीनों से किए जाएँगे। इस युग में लोग कर्तव्य भ्रमित होंगे और राजा लोग स्वार्थी होंगे। सत्ता में स्थायीपन की कमी रहेगी। आगे जब घोर कलयुग आ जाएगा, उस समय सत्कार्य 25 प्रतिशत के लगभग होंगे और असत कार्यों की बहुत ज़्यादा अधिकता हो जाएगी, यानी पिछहत्तर प्रतिशत के लगभग असत कार्य होंगे।
तब किसी संभल नाम की जगह पर विष्णु शर्मा और उनकी पत्नी सुमति के यहाँ जब कलयुग के 821 वर्ष शेष रह जाएँगे, तब हरि शर्मा के नाम से भगवान विष्णु का कल्कि अवतार होगा। ऐसा ही शास्त्रों में वर्णन हमें मिलता है। बंधुओं, आज की जानकारी आपको कैसी लगी नीचे कमेंट्स बॉक्स में अवश्य लिखें। धन्यवाद। जय माता की, जय परशुराम जी की।